नमस्का दोस्तों दोस्तों अगर आपके यहां पर multiple devices लगे हुए हैं और अगर आप किसी एक device में सभी employees का face या finger register करते हैं तो आपको बाकी devices में manually उनको transfer करना पड़ता है यहां पर device में आप जाते हो upload user to device फिर यहां पर आप device select करते हैं और यहां पर employee select करके यहां पर आप upload कर देते हैं मगर आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि अगर आप machine में किसी एक machine में finger या face register करते हैं तो दूसरी device में automatically जो है वो face लिए से close कर दिजी अब यहां पर हम एक device में आना है और यहांपर device group में आ जाना है यहांपर एक डिफल्ट ग्रुब बना वा है आप चाहिए तो यहांपर नया एड्ट कर सकते हैं यह इससे भी आप अधिर कर सकते हैं मैं यहांपर नया ग्रुप कर देत wollte यहां छाथ है टे प्सक्रव यहांँ श्यूसे क्लोज कर देंगे तो आप हमारे यहांपर जितने है उण guaranteed करेंगे साथ जो फर्स्स SAY उसको हम एडिक करेंगे यहां पर Stew करेंगे यहां पर भीन पेस्ट करेंगे तो इसी तरह एपको छेम करद ल verso कुछ आप जब हम किसी भी डिवाक में फिंगर या फिछ रिजिट लेगे तो दूसरे डिवाइस में आप अप्र हो जाएगा तो आजीए देखते हूं चुर्शर दो यह पर मेरा फिंगर रिजिटर नहीं है कि तब कि यहां पर भी मेरा फिंगर जेखर égले टेности और यहां पर अपना किते हैं तरह यहां पर यहां है हमारा फिंगर हो चुका है है अब इस डिवाइस जो है तो चुजब webs ato हो चुका है तो अमेदा हैं तो तो अदोस्तों को यह पसंद आी होगी तो अबित歪 अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए धन्यवाद दोस्ते